हम सबने राजा रानी की तो कहानियाँ सुनी ही हैं, लेकिन आज आपको सुनाते हैं एक असली राजकुमारी की कहानी। जी हाँ, ये कहानी शुरू होती है सन 1919 की 23 मई को, जब जन्म हुआ था koochbihar की राजकुमारी Gayatri Devi का। उनकी माँ ने उनका नाम आयशा रखा था क्योंकि वो शी नामक पुस्तक पढ़ रही थी। उनके पिता श्री जितेंद्र नारायण जी koochbihar के राजा थे और उनकी माँ इंदिरा राजे जी baroda घराने से ताल्लुक रखती थीं। महारानी इंदिरा राजे जी मराठा Maharaja Sayajirao Gaekwad की अकेली पुत्री थी। महारानी Gayatri Devi का जन्म हुआ था लंदन में और उनकी प्रारंभिक शिक्षा भी लंदन में ही हुई थी और उसके बाद आगे की पढ़ाई उन्होंने शांति निकेतन में की और फिर वो पढ़ाई के लिए स्विट्ज़रलैंड चली गई। महारानी की खूबसूरती और उनकी सौम्यता और शिष्टता लोगों को प्रभावित कर लेती थी। वो पूरे विश्व की सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक थीं। महारानी की मुलाकात अपने पति सवाई मानसिंह द्वितीय से तब हुई थी जब वो केवल 12 वर्ष की थीं और महाराजा पोलो खेलने के लिए कलकत्ता आए हुए थे और उनके परिवार के साथ ठहरे थे। ये वो सुनहरा दौर था जिसके बारे में हम सिर्फ कल्पना ही कर सकते हैं। इसी बीते हुए समय के बारे में जब उनसे एक इंटरव्यू के दौरान सिमी ग्रेवाल जी ने पूछा था कि आपको ये जो बदलाव अब हो गया है उसमें और पुराने समय में क्या अंतर समझ में आता है, तो उन्होंने कहा कि मैंने केवल 3 राज्य देखे हैं, baroda जो मेरे ग्रैंडफादर की स्टेट थी, जो अपने प्रजाजनों के हित के लिए सब कुछ करने को तैयार रहते थे, koochbihar जो मेरे पिता का राज्य था और जहाँ पर पूरा राज्य एक बड़े परिवार की तरह रहता था, और मेरे पति का राज्य jaipur जहाँ पर सब कुछ प्रजा की भलाई के लिए ही किया जाता था, लेकिन अब ये समय नहीं रहा है। अब मॉरल वैल्यूज़ एकदम बदल गई हैं और लोग अपने बारे में ज़्यादा सोचने लगे हैं। उन्होंने कहा जब वो पॉलिटिक्स में आई तब उन्होंने एक अलग ही दुनिया देखी जिससे वो और उनका परिवार परिचित नहीं था।
वो एक अलग दुनिया थी। महारानी ने बताया कि जब jaipur के महाराजा उनके साथ ठहरने के लिए आए तो उनके सारे दोस्त उन लोगों से जलने लगे और वो लोग महाराजा उनकी खूबसूरत कार और उनके साथ आए। उनके एक से एक शानदार पोनीज को देखकर मंत्रमुग्ध हो गए थे और सब लोग एक तरह से महाराजा को वर्शिप करने लगे थे। जब महाराजा पोलो खेल रहे थे तो पूरी की पूरी जनता उन्हीं को चीयर कर रही थी और महाराजा एक के बाद एक मैच जीतते जा रहे थे। फिर बाद में जब आफ्टर पार्टी हुई तो वो और उनकी छोटी बहन भी उस पार्टी में शामिल हुए और महाराजा ने उन्हें अपने ग्लास से ड्रिंक ऑफ़र की और उन्होंने कहा, मैं किसी का जूठा नहीं पीती। तब तक उनकी गवर्नेस उनको और उनकी बहन को सोने के लिए बुलाने चली आई। वो बताती हैं कि वो महाराजा को बहुत पसंद करती थी, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ये सब कुछ संभव हो पाएगा। हालाँकि जब वो केवल चौदह साल की थी, तब महाराजा ने उनकी माँ से कह दिया था कि वो महारानी गायत्री देवी से विवाह करेंगे जब वो बड़ी हो जाएँगी। और जब महारानी सोलह साल की हुई, तब महाराजा ने उन्हें प्रपोज कर दिया और उनसे कहा कि वो पोलो खेलते हैं और दूसरे भी कई गेम्स खेलते हैं। तो हो सकता है कि कभी उन्हें चोट वगैरह लग जाए, लेकिन महारानी ने तुरंत ही हाँ कर दिया। लेकिन क्योंकि महाराजा के दो विवाह हो चुके थे, इसलिए उन लोगों की कोर्टशिप लगभग नौ साल तक चलती रही। महाराजा उनसे उम्र में बड़े थे। जब वो बारह साल की थी, तब महाराजा इक्कीस साल के थे, लेकिन प्यार कोई भी सीमाएँ नहीं देखता। 9 मई सन 1940 को दोनों का विवाह हो गया। हालाँकि महाराजा की दो शादियाँ पहले से हो चुकी थी। महारानी ने बताया कि महाराजा की दूसरी पत्नी उनकी बहुत अच्छी मित्र थी। महारानी ने बताया कि जब महाराजा ने उनकी माँ से उनसे शादी करने के लिए कहा था, तब उन्होंने ये कहा था कि वो jaipur में कुछ बदलाव चाहते हैं। उस समय समाज में पर्दा प्रथा का प्रचलन था और महारानी बताती हैं कि महाराजा ने उनसे कहा कि वो चाहते हैं कि ये प्रथा समाप्त हो। तब मैंने उनसे कहा कि यदि आप मुझे एक गर्ल्सस्कूल दे दें तो मैं इस प्रथा को 10 साल के अंदर समाप्त कर दूंगी। और तब राजस्थान का पहला विद्यालय लड़कियों के लिए प्रारंभ हुआ। महारानी बताती हैं कि मैं स्वयं तो पर्दा नहीं करती थी, लेकिन जब हमें कहीं बाहर jaipur में जाना होता था तो मुझे भी पर्दा प्रथा का पालन करना होता था। लेकिन Maharani Gayatri Devi girls public school खुलने के कुछ ही समय बाद ये सब बदलने लगा। महारानी बताती हैं कि जब उन्होंने Swatantra Party ज्वाइन की, तब उन्होंने अपने पति से पूछा कि महाराजा, क्या मैं ये पार्टी ज्वाइन कर लूं? और उन्होंने कहा ठीक है। तब सदस्यता के लिए आठ आने लगते थे और उनके पास एक रुपया था। जब उन्हें पहली बार एक मीटिंग में बोलने के लिए कहा गया, तब क्योंकि पर्दा प्रथा थी और मैं बहुत डरी हुई थी कि कोई आएगा या नहीं, मगर गाड़ी में जो लेडी मेरा इंतज़ार कर रही थी, जब मैंने उनसे कहा कि पता नहीं कोई इस मीटिंग में मुझे सुनने आएगा या नहीं, तो वो बोली कि jaipur में तो दो बंदर अगर नाचते हैं तो सारी दुनिया देखने चली आती है। और महारानी मुस्कुराते हुए बताती हैं कि क्या कंपैरिजन था, लेकिन इतनी ज़्यादा भीड़ हुई थी उनकी सभा में कि वो खुद भी हैरान थी। और उसके बाद उन्हें चुनाव लड़ने का प्रस्ताव दिया गया। वो बताती हैं कि मैं फिर से अपने पति के पास गई और उनसे कहा कि उन लोगों ने तो मुझे खड़े होने के लिए कहा है चुनाव में। तब महाराजा ने उनसे कहा कि वो आपके सिवा और किसको चुनाव में खड़ा कर सकते हैं। उस चुनाव में महारानी को इतने ज़्यादा वोट मिले थे कि उनका नाम Guinness book of world records में आ गया। महारानी बताती हैं कि जब वो चुनाव जीत गई और उसके बाद एक ट्रक में बैठकर jaipur में निकली तो पूरा का पूरा jaipur शहर ही उनका अभिवादन करने के लिए निकल आया था और इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि जिसका कोई उदाहरण दूसरा नहीं है। उनसे जब पूछा गया कि आपको आगे बढ़ाने में आपके पति की कितनी भूमिका है, तो वो कहती हैं कि मैं जो कुछ हूँ सब अपने पति की वजह से ही हूँ। उन्होंने मुझे बहुत एनकरेज किया और मेरी माँ कहती है कि तुम बहुत लकी हो,
सही है।
वरना बहुत से पति अपनी पत्नियों की सफलता से जेलस फील करते हैं। महारानी के पुत्र राजकुमार जगत सिंह जी का आकस्मिक निधन सन उन्नीस सौ सत्तानवे में हो गया था। उनका विवाह थाईलैंड की राजकुमारी से हुआ था। महाराजा की मृत्यु भी सन 1970 में हो गई थी। महारानी गायत्री देवी सुंदरता के साथ साथ बुद्धिमत्ता का भी प्रतिरूप थी और उन्होंने jaipur में बहुत बदलाव लाए। 29 जुलाई 2009 को 90 वर्ष की आयु में महारानी ने अपनी अंतिम श्वास ली और एक सुनहरे युग का अंत हो गया।